दी डॉन एक्स्प्रेस आईना सश्का आज तक ये दिवस इंटरनेशनल काउंसिस नार्सेस द्वारा मनाया जाता है। इस दिन को नार्सेस की स्कॉडनियो कार्यों और सावसी कता के लिए भी मनाया जाता है। कोरोना मुहाबारी के एस दोर पे नार्सेस बहुत एहम भूमी का निमा रही है। जान पर खेलके मडीजों को इलज करने के लिए हर संभब मदद कर रही है। अपने घर से दूर रहकर अपने ड्यूटी पूरी तरह निष्ठा और इमानदारी के साथ कर रहे है। आज अंतरराष्टियो नार्सेस डे है तो आज के दिन उन लोगों का इस सेवा को याद करना बहुत जरूरी है। क्योंकि बीना नार्सिंग स्टाप के इस COVID-19 की लड़ाई को लड़ना नामूंकिन है। साथ ये मनविगनी गृप से मोजबूत करने की काम भी करते है। जिसमें उन्हें ने सब को बोलने का मुखा दिया और उधर लोगडाऊन की समिक्सा किया गया। 15 में तक सब से सुझाव मांगे गया है। प्रधान मंत्री जी की वीडियो कॉन्फरेंसिंग से पहले ग्रीह मंत्री अमित साहो ने इसे बरतलप कड़ा और सब को कहा कि राज्यो सरकाड़े या फिर केंद्रो सासिद प्रदर्सो केंद्रो से दिया गया COVID-19 की जो गाइडलाइन्स है उसको सक्ति से पलण कड़े। पीम मोदी ने वही बात को दोराया है कि दो बाज की दूरी बनाया रखना बहुत जरूरी है। प्रियो कॉन्फरेंस में पुस्सिम बंगल की मुक्ष मंत्री ममता बेनरजी ने कहा लोगडाउन के फैसले पर ओधिकार राज्यो को मिलना चाहिए। संगे ढाचे की सम्मान होना चाहिए। आथी उन्होंने कहा कि सरकार लोगडाउन की योजोना जो है उसको सही डंग से बनाया नहीं पाया है। यहाँ पे भी राजनिती कर रही है और ओ कही जगा बेवफा भी कर रही है। इन्हों पाँच राज्यों ने लोगडाउन को सत्रह मही के बाद बारानी की मांग की है। गुजरात ने इसका बिरोध किया जबकि गुजरात जो है देश की दूसरी नंबर पर है कुई-19 की केस में। वस्चिम मंगाल और तेलेंगणा की मुख्यमंत्रियों ने ट्रेन चालने की भी विरोध किया है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरियाल ने कहा कॉंट्रल में जोन को छोड़के बाकी सब जगा अर्थिक गतिवेदिया सुरू करने के लिए तैयार है ताकि दिल्ली को पठरी पे लाया जा सकी। राजिस्तान की मुख्वमंत्री ने काया है कि जोन टाई करने के उधिकार सिर्फ राज्यों को मिलना चाहिए। अन्नवाद, The Dawn Express, Sawhar, Daily Home, Daily Hunt